तलवारों की धार पर इतिहास हमारा बनता है, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। छात्र हितों का हनन हुआ तो खून बहेगा सड़कों पर। नमस्कार, मैं कुंदन कुमार सिंह, महामना एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, किसी भी राष्ट्र की शक्ति उसके युवा में होती है, उसके यूथ में होती है, उसके महाविद्यालय और विश्वविद्यालय में पढ़ रहे छात्रों के पास होती है। इस वीडियो की शुरुआत मैंने इस पंक्तियों से इसलिए की क्योंकि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों के साथ कुछ अन्याय होना शुरू हुआ था, उनके हितों को हनन करने का प्रयास किया गया था। वर्तमान कुलपति प्रोफेसर राकेश भटनागर ने वर्षों से मिल रही बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों को सुविधा को छीनने का प्रयास किया था। दरअसल हुआ यूं था कि 15 अगस्त 2020 के आसपास एक विद्यार्थी, BHU का विद्यार्थी, एक पोस्ट डालता है फेसबुक पर, जिसमें लिखा होता है कि अब से हमें मेडिकल ओपीडी रजिस्ट्रेशन की फ्री सुविधा नहीं मिल पाएगी। ये सवाल और ये पोस्ट बड़ा चिंताजनक था, आश्चर्यजनक कर देने वाला था। और वर्तमान कुलपति प्रोफेसर राकेश भटनागर के द्वारा ये डिसीजन लिया गया था कि ओपीडी जो होता है, जहां पर हम स्टूडेंट्स बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के जितने भी विद्यार्थी होते हैं उनके पास एक हेल्थ कार्ड इशू होता है, जिसके तहत वो छात्र हेल्थ सेंटर में इलाज करवा सकते हैं मुफ्त में, उसी के साथ साथ सर, सर सुंदरलाल में इलाज करवा सकते हैं मुफ्त में, और ट्रॉमा सेंटर में भी इवन मुफ्त में इलाज करवा सकते हैं। लेकिन ये अगस्त के महीने में लॉकडाउन में ऐसा क्या डिसीजन लेना ज़रूरी था कुलपति जी के द्वारा कि अब से हम रजिस्ट्रेशन फ़ी देंगे, बीस रुपये, ज़्यादा नहीं है लेकिन बीस रुपये मायने रखता है उतने जहाँ पे पैंतीस छत्तीस हज़ार स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उसके लिए। तो विरोध होना शुरू हुआ और होते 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 लग, जब लगभग पाँच छः दिन गुजर गए इसके, तो विरोध बड़ा होता चला गया, धरना का रूप लेना शुरू हो गया, विरोध प्रदर्शन बहुत तेज हो गया। और जब दबाव आने लगे कुलपति जी के पास, तो कुलपति जी ने क्या अपना वक्तव्य दिया इससे पहले कि काश मालवीय जी आम के पौधों के साथ साथ पैसे भी पेड़ में लगाए होते तो सब कुछ फ्री में मिलता। एक कुलपति के लिए ऐसा वक्तव्य कभी भी शोभा नहीं देता, ये उन्हें कभी नहीं कहना चाहिए। और फाइनली जब स्टूडेंट्स का प्रदर्शन तेज हुआ तो उन्हें अपने वक्तव्य को वापस लेना पड़ा, अपना गलत निर्णय को वापस लेना पड़ा। अब मैं नए निर्णय को पढ़ करके सुनाता हूं जो लगभग एक घंटे पहले लिया गया है और प्रेस रिलीज किया गया है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के द्वारा। आज का ही है, बीस आठ दो हज़ार बीस को रिलीज किया गया है ये। इसको मैं अपने Telegram channel Kundan Singh B H U twenty five पर भी डाल दूंगा, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं। फिलहाल आप ध्यान से सुनिएगा। काशी हिंदू विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर राकेश भटनागर का वक्तव्य, सूचना एवं जनसंपर्क कार्यालय। महामना पंडित मदन मोहन मालवीय जी द्वारा स्थापित काशी हिंदू विश्वविद्यालय मेरी कर्मभूमि है, जिसकी सेवा करने के लिए मैं पूरी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के साथ कार्य कर रहा हूं।
महामना मालवीय जी मेरे प्रेरणा स्रोत हैं और मैं उनके आदर्शों और मूल्यों का पालन करता हूँ। महामना जी के प्रति मैं पूर्ण निष्ठा एवं सम्मान रखता हूँ। वे न केवल हम सबके लिए पूजनीय हैं, बल्कि हम सभी के लिए मार्गदर्शन का स्रोत भी हैं और उनकी अवमानना का विचार भी किसी के मन में नहीं आ सकता। महामना के बारे में मेरे कथन से किसी को गलतफहमी हुई और उससे उनकी भावना आहत हुई है तो अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण व पीड़ादायक है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय अपनी स्थापना काल से ही राष्ट्र निर्माण में अपनी भूमिका निभा रहा है। कोविड महामारी की विषम परिस्थितियों में हमारे छात्र, शिक्षक एवं कर्मचारी राष्ट्र की सेवा में लगे हुए हैं। मेरे विश्वविद्यालय के सभी विद्यार्थियों से यह अपील है कि वे महामना के आदर्शों के अनुरूप सच्चाई और ईमानदारी से अपने कर्तव्यों का पालन करें। मैं उन्हें विश्वास दिलाता हूँ कि छात्र हित विश्वविद्यालय का प्रमुख दायित्व है और जहाँ तक छात्रों के लिए निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधा की बात है, उसे स्वीकार करते हुए विश्वविद्यालय द्वारा छात्रों के लिए ओपीडी ओपन रजिस्ट्रेशन को निःशुल्क कर दिया गया है। मैं फिर से पढ़ता हूँ इस लाइन को कि छात्र हित विश्वविद्यालय का प्रमुख दायित्व है और जहाँ तक छात्रों के लिए निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधा की बात है, उसे स्वीकार करते हुए विश्वविद्यालय द्वारा छात्रों के लिए ओपीडी ओपन रजिस्ट्रेशन को निःशुल्क कर दिया गया है। इससे संबंधित जानकारी शीघ्र ही वेबसाइट पर जारी कर दी जाएगी। नीचे में लिखा है, प्रोफेसर राकेश भटनागर, कुलपति, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। तो ये थे वक्तव्य जो नए वाले आए हैं उनके निर्णय को वापस लेने के बाद, और अब फिर से विद्यार्थी उसी तरीके से इलाज करा पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे एक BHU के विद्यार्थी का पहले अधिकार होता था, वो अधिकार अभी भी छीना नहीं गया है। ये विद्यार्थियों ने लड़कर लिया है और विद्यार्थियों का संघर्ष एक बार फिर से जीतता हुआ कुलपति को अपना वचन वापस लेना पड़ा। बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया करके इसे मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए। पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिएगा और अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Young ladies and gentleman, thank you for watching and all the best. God bless you all. Good luck. नमस्कार।